कल तो आज अभी रूम का साफ़ सफाई हो रहा है, तो अभी दिखा रहे हैं। बोरियों में भर के अभी उधर खेतों की तरफ फेंका जाएगा। हमने रखा हुआ है। और एक हमार ये देखिए कलर बर्ड था, उसको भी हमने रखा हुआ है। ये देखिए हमने पूरा पक्का फर्श बनाया है। देखिए इस पे हमने वो कच्चा नहीं रखा है। इसमें जो सीमेंट का जो घोला होता है वो भी हमने पूरी तरह से चढ़ा दिए। इसमें दोस्तों हमें फ़ायदा। हेलो दोस्तों नमस्कार, welcome to RK Agro Farm. दोस्तों हमारा बर्ड सारा lifting हो चुका है, हमने सारे बर्ड को बेच दिए कल। तो आज अभी रूम का साफ़ सफाई हो रहा है, तो अभी दिखा रहे हैं आपको कि किस तरह से सफाई करना है। उसके बाद अभी मेरी माँ पापा सब हम लोग तीनों मिल के अभी सफाई कर रहे हैं, आपको वीडियो दिखाते हैं। देखिए अभी ये जो भूसी है इसको बोरियों में भर के अभी उधर खेतों की तरफ फेंका जाएगा। अभी देखिए देखिए अभी लीटर पूरा सूखा है, देखिए पूरे सूखे हैं लीटर। और देखिए हमारा ये जो ये छोटे छोटे बर्ड थे, विकलांग बर्ड थे, इनको हमने रखा हुआ है। और एक हमार ये देखिए कलर बर्ड था, उसको भी हमने रखा हुआ है। ये देखिए, ये देखिए ये कलर बर्ड है, ये ब्लैक में, इसको हम रहने देंगे। ये मुर्गी है, ये इनको हम बड़ा करेंगे। और अभी देखिए पूरा साफ सफाई करने के बाद अभी इसमें हम जितना जल्दी हो सके चिक्स डालने का कोशिश करेंगे। तो वीडियो पे बने रहिएगा और भी जानकारी देंगे। हमारा जो बर्ड है कौन से रेट पे lifting हुआ, क्या साइज का था और हमें इस बैच में कितना profit हुआ वो भी हम बताने वाले हैं। हमने लीटर को देखिए हमने हटा दिया है और अभी पूरा रूम फ्रेश हो गया है। देखिए ऐसा लग नहीं रहा है कि इसमें चिक्स थे। और अभी हम इनकी फिर से अभी इनको क्लीन करेंगे, पानी से पूरा रूम को धो देना है। उसके बाद हम इनमें फिर से चूना और ब्लीचिंग पाउडर और उसके साथ में फेनाइल वगैरह मिला के फिर से जिस तरह से आप दिख रहे हैं कि हमने पहले नेक्स्ट बैच में किया था, इस टाइप से फिर से करना है। उसके बाद चार पाँच दिन हम छोड़ देंगे, उसके बाद हम फिर इस पर चिक्स डालेंगे। देखिए रूम देखिए दोस्तों, हमने जो ये फर्श बनाया है वो देखिए, ये हमने पूरा पक्का फर्श बनाया है। देखिए इस पे हमने वो कच्चा नहीं रखा है। इसमें जो सीमेंट का जो घोला होता है वो भी हमने पूरी तरह से चढ़ा दिए। इसमें दोस्तों हमें फ़ायदा क्या होता है हम आपको बताते हैं कि जब हमारा रूम खाली हो जाता है तो ये हमें एक घंटे के अंदर हम इनको इस जितनी भी इसमें कुन्नी भूसी रहती है हम एक घंटे में तुरंत ही इसको फेंक के और क्लियर कर देते हैं। और वो जो कच्चा वाला फर्श होता है उसमें बहुत ही दिक्कत होती है, उसमें जो फार्म का जो बदबू होता है, सेंट होता है, वो जल्दी जाता नहीं है।
इसलिए हमने ये फर्श बनवाया था। ये थोड़ा कॉस्टली आता है, लेकिन इसमें सुविधा और मुर्गी जल्द बीमार नहीं पड़ते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अभी हम आपको फिर ए, जो हमारा बर्ड lifting हुआ है वो भी हमें आप आपको अभी हम काउंट करके बताते हैं हमारा कितना का मुर्गी निकला और उसमें कितना हमें कौन रेट में निकला और क्या कितना profit हुआ, वो सब भी हम बताएंगे। आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, बस देखते जाइएगा। को ये बता देना चाहता हूँ कि देखिए, हमने अपने फार्म में कोई भी आदमी, कोई भी लेबर नहीं रखा है। जो भी करते हैं हम, पापा और मेरी माँ है, हम लोग तीनों में ही सारा काम कर लेते हैं। क्योंकि यदि लेबर हम रखते हैं तो दोस्तों ये अभी हमारा छोटा फार्म है और इसमें हमें ज़्यादा मुनाफा में ऐसा नहीं है कि तीस हज़ार चालीस हज़ार महीने का आता है जो हम लेबर को रख ले और तब जब हमारा फार्म बड़ा हो जाएगा उसके बाद हम कोई स्टाफ इसमें रखेंगे। फ़िलहाल हम खुद से ही मैनेज करते हैं और इसमें हमें कोई भी किसी को पैसा नहीं देना पड़ता है, हमारे पास आदमी अब उपलब्ध हैं। जितना हो सके हमें क्या है कि हमें सारे जितने भी अपना हम समय देंगे poultry farm में उतना ही हम हमारा रिजल्ट अच्छा आएगा और हमारे जो कॉस्ट है वो कम पड़ेंगे, हमारे बर्ड कम मरेंगे, क्योंकि स्टाफ लोग है उनको उतनी जानकारी नहीं होती है। इसलिए यदि आपको जब अनुभव हो, आपका खुद का एक्सपीरियंस हो, तभी हमें broiler farming करना चाहिए। देसी वाला तो कोई भी कर सकता है, लेकिन broiler farming है वो सबके लिए नहीं होता है। जिनको प्रॉपर इनकी जानकारी होती है, मेडिसिन से लेके बीमारी, उनको थोड़ी बहुत पोस्टमार्टम वगैरह करनी चाहिए, करने आना चाहिए, तभी जाके हमारा जो broiler farming है वो सक्सेस होता है। नहीं तो आपने बहुत देखा होगा कि बहुत सारे फार्म ऐसे हैं जो कि एक महीने दो महीने हुए, उन्होंने एक बैच दो बैच डाला, उनमें उनकी मोर्टेलिटी हो जाती है, तो उनकी एफ सी आर ख़राब हो जाती है और और बहुत सी बीमारियां बरोबर आ जाती है। ऐसे में क्या होता है कि जो हमारा फार्म है वो हमें आखिर में बंद करना पड़ता है। बोलते हैं कि इस पे broiler farming पे कोई profit नहीं है, ये अच्छा बिजनेस नहीं है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, हमें जितना हम इसमें मेहनत करते हैं उतना ही हमें अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसलिए आपसे निवेदन है कि यदि आप broiler farming करते हैं तो अपने खुद से काम करें और स्टाफ के भरोसे ना रहें। अगर आप स्टाफ रखते हैं तो उनको वो सिर्फ मैनेजमेंट के लिए है, लेकिन जो मैन मैनेजमेंट है वो आप ही को करना है। वो कैसे करना है आपको गाइड करना पड़ेगा, तभी जाके आप आगे सक्सेस होइएगा, नहीं तो आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो पूरा लॉस में ही जाएगा। तो दोस्तों इतना ही, हमारा वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए हम एफ सी आर और जो हमारा profit वाला वीडियो है वो हम आपको कल अपडेट देंगे।
आज के
तो आप कल हमारे चैनल में जाके आप देख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें नेक्स्ट profit लॉस वाला वीडियो देखने के लिए। Thank you.